दोस्तों, जब बात आती है वजन की तो हमें लगता है एक ही समस्या है, वजन बढ़ना यानी कि मोटापा। ऐसे में हम सोचते हैं कि हमें वजन कम करना है, पतला होना है। लेकिन क्या आप जानते हैं पतलापन यानी कि दुबलापन भी एक समस्या है। नमस्कार, आप देख रहे हैं सेहतमंद नुस्खे, मैं हूं आपके साथ सुमन आर नेगी। आज की वीडियो में हम बात करेंगे दुबलेपन की। अगर आपका वजन तेजी से घट रहा है तो हो सकता है कि आपको कोई गंभीर बीमारी हो। ऐसे में इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, तभी आप जानेंगे आपकी परेशानी का सही समाधान और सही कारण। दोस्तों, बीमारी सिर्फ मोटे शरीर में ही नहीं होती बल्कि दुबले पतले शरीर में भी होती है। यानी ना तो हमें मोटा शरीर चाहिए और ना ही पतला शरीर, क्योंकि दोनों ही बीमारी का घर है। ऐसे में आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे दुबलापन दूर करने के घरेलू नुस्खे। लेकिन उससे पहले जानिए कि आखिर आपका वजन तेजी से कम क्यों हो रहा है। क्योंकि जैसे वजन बढ़ने का यानी मोटापे के कारण होते हैं, ठीक वैसे ही दुबलेपन के भी बहुत से कारण होते हैं। दुबलेपन की परेशानी कई बार जेनेटिक होती है। सरल भाषा में आपकी फैमिली में ये परेशानी रही होगी जो आपको ट्रांसफर हो गई है। अगर इसका इलाज सही समय पर नहीं हुआ तो ये आगे पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ती जाती है। कई लोग मानसिक तनाव के चलते भी दुबले पतले हो जाते हैं, क्योंकि जो भी चीज़ हम खाते हैं मानसिक तनाव के चलते उसका सही पोषण हमारे शरीर को नहीं मिल पाता। दोस्तों, मानसिक तनाव वो एक चीज़ है जो आपका वजन बढ़ा भी सकती है और घटा भी सकती है, क्योंकि जब हम तनावग्रस्त होते हैं तो या तो हम जंक फूड खाने लगते हैं या फिर खाना छोड़ देते हैं। दुबला पतला होने का एक कारण कुपोषण भी है। कुपोषण एक ऐसी बीमारी है जिसके चलते लोग दुबले पतले हो जाते हैं। कुपोषण का लक्षण ही शरीर का दुबला पतला होना है। ये बीमारी अधिकतर गरीब परिवारों में देखने को मिलती है, क्योंकि उन लोगों को पूरी मात्रा में विटामिन, कैल्शियम या पोषक तत्व नहीं मिल पाते और यही कारण है कुपोषण होने का। अगर आपको शुगर है या थायराइड तो आपका वजन तेजी से गिरता है। दोस्तों, थायराइड दो तरह के होते हैं, हाइपो और हाइपर। एक में आपका वजन बढ़ता है और दूसरे में आपका वजन गिरता है। ऐसे में अगर आपको लग रहा है कि आप दिन ब दिन पतले हो रहे हैं तो डॉक्टर से जांच जरूर करा लें। हो सकता है ये किसी बड़ी बीमारी का इंडिकेशन हो। दोस्तों, अगर आप भी दुबले पतलेपन की समस्या से परेशान हैं तो हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसे असरदार घरेलू नुस्खे जो आपकी इस परेशानी में आपको राहत देंगे। जी हाँ, जैसे मोटापा कम करने के घरेलू नुस्खे होते हैं, ठीक वैसे ही दुबलापन दूर करने के भी घरेलू नुस्खे होते हैं। और वो नुस्खे कौन से हैं बता रहे हैं Hakim Suleman Khan साहब।
वज़न ना बढ़ता हो, हाइट ना बढ़ती हो या पिंपल्स निकलते हों, इसके लिए आप गोंद, सफ़ेद gond moringa, देखिए असली लेना ज़रूरी है, नकल बहुत आ गई है भाई, मैं बहुत परेशान हूँ।
इसमें भी नकल आने लगी, दवाओं में भी। पहले ऐसा नहीं था, मैं बताता था, लोग बाज़ार से लेते थे, ठीक हो जाते थे। अब मुझे खुद दवा रखनी पड़ रही है असली, क्योंकि लोग नकली बेचने लगे, लोग वहाँ से लेकर यूज़ करते, फ़ायदा नहीं होता। कोई कोई एलवा दे देता है, कोई कुछ दे देता है, कोई कुछ दे देता है, बहुत ज़्यादा बेईमानी चल रही है। तो असली लें, अगर पहचान हो तो असली ले लें। एक ग्राम रोज़ाना गोंद सफ़ेद सफ़ेद गोंद moringa लें एक बच्चे के लिए, और नारियल पानी मिला के पिला दें, दूध में मिला के पिला दें, पानी में मिला के पिला दें, जैसे आपको आसानी हो, जैसे आपके हालात हों। तो इन दोनों बच्चों को भी फ़ायदा शुरू हो जाना चाहिए। लेकिन इससे होगा थोड़ा थोड़ा, पाँच छः महीने इलाज लेना पड़ता है unani. अगर जल्दी भी किसी को फ़ायदा हो जाए तब भी पाँच छः महीने इलाज लेना बेहतर है।
दोस्तों, तेज़ी से वज़न बढ़ना और तेज़ी से वज़न घटना दोनों ही एक परेशानी है। जैसे आप बढ़ते वज़न से परेशान होते हैं, वैसे ही आपको घटते वज़न से भी परेशान होना चाहिए। तो आज इस वीडियो में हमने आपको बताया पतलापन, दुबलेपन का कारण क्या है, साथ ही ऐसे असरदार घरेलू नुस्खे जिन्हें अपनाकर आप अपनी इस परेशानी में राहत पा सकते हैं। अगर आपके और कोई सवाल भी हैं तो आप हमसे कमेंट कर पूछ सकते हैं। अगर आप किसी और चीज़, किसी बीमारी, किसी हर्ब, किसी फल या सब्जी के बारे में हमसे जानना चाहते हैं तो वो भी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। आज के इस वीडियो में इतना ही। खुश रहें, तंदुरुस्त रहें। नमस्कार।
ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फ़ायदा उठाने के लिए हमारे चैनल Hakim Suleman Khan को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज़्यादा से ज़्यादा आप फ़ायदा उठा सकें।